हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि CSJMU के इतिहास में पहली बार नहीं होंगी वार्षिक परीक्षाएं। कोरोना महामारी के चलते छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय के इतिहास में पहली बार हुआ है जब विश्वविद्यालय की परीक्षाओं को न कराने का फैसला किया गया। सोमवार को यह जानकारी विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता ने दी। उन्होंने कहा है, फिलहाल आप CSJMU व संबद्ध डिग्री कॉलेजों की परीक्षाएं नहीं होंगी। वहीं आगे के फैसले पर प्रशासनिक अफसरों संग मंथन करेंगे। दरअसल पिछले कई दिनों से विश्वविद्यालय की परीक्षाएं होंगी या नहीं होंगी, इसे लेकर उपापोह की स्थिति बनी हुई थी। विश्वविद्यालय प्रशासन ने कुछ दिन कुछ दिनों पहले स्नातक व परास्नातक के अंतिम वर्ष की परीक्षाएं 10 जुलाई को कराने को लेकर एक परीक्षा कार्यक्रम विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड किया था। हालांकि उसी दिन विश्व विश्वविद्यालय के हजारों छात्रों ने इस मुद्दे पर ट्विटर पर आंदोलन छेड़ दिया। छात्रों की मांग थी कि परीक्षा ना कराई जाए। ऐसे में विश्वविद्यालय प्रशासन बैक फुट पर आ गया और अपलोड परीक्षा कार्यक्रम वेबसाइट से हटा दिया। इसी बीच शासन ने परीक्षा संबंधी फैसलों को लेकर चार सदस्यीय समिति का गठन किया, जिसमें चौधरी चरण सिंह सिंह विश्वविद्यालय मेरठ के कुलपति एन के तनेजा इस कमेटी के अध्यक्ष बने। CSJMU कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता इस इसकी सदस्य थी। सोमवार को शाम कोई समिति ने अपनी रिपोर्ट शासन को जमा की। इसके बाद मुख्यमंत्री स्तर पर हुई बैठक में परीक्षा न कराने का फैसला किया गया। इसकी पुष्टि विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता ने की। उन्होंने कहा है, अब परीक्षाएं नहीं कराई जाएंगी। तो फ्रेंड्स, अब जानना ये है कि आखिर में प्रमोशन किस आधार पर दिया जाए, क्योंकि स्टूडेंट के लगातार शाम से मेरे पास यही कमेंट आ रहे हैं कि सर एक वीडियो बनाइए और जिसमें बताइए कि प्रमोशन किस आधार पर मिलना चाहिए। तो फ्रेंड्स, वेट करिएगा आप, तुरंत थोड़ी देर बाद आपके पास एक वीडियो आ जाएगा जिसमें डिटेल मंथन करेंगे कि किस आधार पर आपको प्रमोशन दिया जा सकता है। काफ़ी टाइप के प्रमोशन हैं कि पिछले साल के आधार पर दिया जाए कि एक इंटरनल के आधार पर दिया जाए, किसके आधार पर आपको प्रमोशन दिया जाए। तो फ्रेंड्स, वेट करिएगा, वीडियो आने ही वाला है। Thanks for watching and subscribe my channel.